बारिश का मौसम है और भजिया नहीं खाए, ये हो ही नहीं सकता है। तो आज हम ऐसा भजिया बनाएंगे कि जिससे बहुत ही अच्छा और टेस्टी बनेगा। यहाँ पे मैं खाली ऑनियन का ही भजिया बनाऊंगी, जो डुमस में मिलता है वैसा ही सेम टेस्ट आएगा। Yummycook में आपका स्वागत है, मैं हूँ Chhaya. वीडियो स्टार्ट करते हैं, पूरा एंड तक देखना। यहाँ पे मैं पहले दो ऑनियन ले लूँगी। तो यहाँ पे दो ऑनियन के छिलके निकाल दिए थे और धो लिया था मैंने। इसके बाद इसको बीच में से हम कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पे बीच में से मैं पहले कटिंग कर दूँगी, उसकी हम पतली पतली स्लाइस बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने बीच में से कटिंग कर दिया है। उसके बाद इसको हम लंबी लंबी चीरी कर देंगे। तो पतली एकदम बनाओगे तो आपके भजिया बहुत ही क्रिस्पी और अच्छा बनेगा। तो ये आप ज़रूर से बनाना ऐसे ही। तो मैंने पतली पतली चिप्स कर दूँगी। तो ऐसे ही हम सारा रेडी कर देंगे। तो यहाँ पे सारे ऑनियन को ऐसे ही कटिंग कर देंगे और एकदम बढ़िया से उसको खुले खुले कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने कर दिया है। अभी दूसरा ऑनियन से भी मैं बना दूँगी। तो वैसे ही मैंने कर दिया है। आप देख सकते हो एकदम पतली पतली और लंबी लंबी अच्छे से मैंने कटिंग कर दिया है। उसके बाद एक बाउल ले लेंगे, उसके अंदर हम सारे ऑनियन को ले लेंगे और इसके साथ पहले हम सूखा मसाला करेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा अलग तरीका है। नमक टेस्ट के हिसाब से डाल देंगे, थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे, ज़्यादा हल्दी नहीं डालेंगे हम। इसके बाद आधी स्पून हम लाल मिर्ची डाल देंगे। थोड़ा सा मैं मसाला भजिया के लिए अच्छे से बनाया है वो डाल देंगे। उसके बाद अजवाइन ज़रूर से डालना ताकि एकदम बढ़िया से टेस्ट आएगा। तो ये आप ज़रूर से ऐड करना इसको। इसके बाद इसको अच्छे से हमको मिक्स करना है। इसमें पानी थोड़ा छूटेगा तो वैसे ही हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये स्टेप करना बहुत ज़रूरी है ताकि जो भी ऑनियन का और मसाला का जो पानी रहेगा उसके साथ हम बेसन डालेंगे तो एकदम बढ़िया से ये मिक्स हो जाएगा। तो हमको पानी की बहुत ही कम ज़रूरत पड़ेगी। तो मैंने सारा मिक्स कर दिया है। अभी इसके साथ मैं एक से दो चम्मच बेसन ले लूँगी। तो वो आपके हिसाब से आप बना सकते हो। आपको अगर ऑनियन ज़्यादा चाहिए तो बेसन कम डाल सकते हो। इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एकदम बढ़िया से इसमें ही मिक्स हो जाता है। लेकिन फिर भी अगर आपको पानी की ज़रूरत पड़े तो आप पानी ऐड कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे अच्छे से मिक्स तो किया है, लेकिन थोड़ा सा पानी मेरे को चाहिए तो मैं थोड़ा सा पानी डालूँगी। तो मैंने एक से दो चम्मच इसके अंदर पानी डाल दिया है। इसको हम क्रिस्पी बनाएंगे तो इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालोगे तो ही ये क्रिस्पी बनेगा। इसमें ही मैंने रेडी कर दिया, तो दो ही स्पून मैंने पानी डाला है। इसके बाद ये रेडी हो गया है। अभी ऑयल मैंने गरम करने के लिए रख दिया था। उसके अंदर सारा भजिया डाल देंगे हम। तो इसको हम धीरे धीरे एक एक करके डालेंगे और ये खुले ही रहेंगे। तो आप देख सकते हो कि ये अच्छे से पक रहा है और थोड़ा सा कलर चेंज हो गया है। इसको फटाफट आप घुमा देना क्योंकि ऑनियन को भजिया बनाने में बहुत टाइम नहीं लगता है। ये आप फटाक से फटाफट बना सकते हो। उसके बाद दूसरा भी मैंने भजिया ऐसे ही डाल दिए थे और इसको भी हम ऐसे ही फ्राई कर देंगे। तो ये भी मैंने फ्राई कर दिया है, थोड़ा सा कलर चेंज होगा तब तक हम इसको पकाएंगे। तो वैसे ही मैंने सारा भजिया रेडी कर दिया है। अभी हम इसको सर्व कर देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को क्लिक करना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहेगी। और मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना, कमेंट करना और फ्रेंड के साथ शेयर करना मत भूलना। एकदम बढ़िया और टेस्टी ऐसे हमने भजिया बना के रेडी कर दिया है। लुक बहुत अच्छा है, खाने में इतना ही टेस्टी है। आप ज़रूर से एक बार ट्राई करना। बारिश के मौसम में अभी भूख लगी है तो आप ये फटाक से बना सकते हो। Thank you for watching, bye bye, take care.